पत्नी का फोन पर बात करना पती को इतना नागवार गुजरा कि उसने पत्नी का हाथ ही काट डाला इतना ही नहीं आरोपी बदले की आग में इसकदर पागल था कि वो पत्नी का कटा हाथ लेकर ही फरार हो गया पती-पत्नी के पवित्र रिष्टे के बीच ऐसा क्या हुआ जो पती ने ऐसा खौफनाक कदम उठाया देखे इस पूरी रिपोर्ट में अस्पताल में दर्द से तड़ प्रहीस महिला की हालत उस शक्ष ने की है जिसने पवित्र अगनी को साख्षी मान कर उसकी रख्षा करने की कसम खाई थी दरसल अशोखनगर पुलिस को सूचना मिली थी कि देहाद थानक शेत्र के जगदंबा कॉलोनी में एक महिला पर उसके ही पती ने कुलहाडी से हमला कर दिया है पुलिस फोरण पहुची और महिला को लहलुहान हालत में अस्पताल भिजवाया जगदंबा कॉलोनी में दोनों अपने चार बच्चों के साथ जीवन यापन कर रहे थी लेकिन कुछ दिनों से पती कमल को अपनी पत्नी पर फोन पर किसी गैर मर्ज से बात करने का शक्त था जिसे लेकर आए दिन इनके बीच जगड़ा होता था परिवार सहित महलेवालों ने कई बार दोनों को समझाने की कोशिश की लेकिन आरोपी की आखों में शक की ऐसी पट्टी बंधी थी कि उसे कुछ और दिखाई नहीं दिया उसे बस किसी तरह से अपने बदले की आख को शांत करना था आखिर में उसने अपनी पत्नी से बदला लेने का खौफनाक प्लान बनाया और जिस हाथ से पत्नी से फोन लेकर बात करती थी उसी हाथ को काट कर आरोपी पती फरार हो गया पत्नी का हाथ काटने के बाद आरोपी पती उस हाथ को अपने साथ ले गया पुलिस गुम हाथ और फरार आरोपी दोनों की तलाश में लगी थी गंटों के मशक्कत के बाद धर से अलग हुआ हाथ पुलिस को आरोपी के पडोसी के घर की छट पर मिला गनीमत है कि महिला की जान बच गई वहीं भरोसे के साथ साथ जन्मों तक पत्नी का साथ निभाने की कसमे खाने वाला आरोपी पती फरार है संतोष शर्मा, IBC24, अशोक नगर